पूर्व केंद्रियमंत्री दिग्वजे सिंग और पूर्व सांसत पुतुल सिंग की बेटी नाशनल शूटर श्रेयसी सिंग राजनीती में कदम रखने जा रही है। खबरों के मुताबिक, श्रेयसी सिंग अपनी मा के साथ 3 सितंबर को आरजेडी की सदसिता लेंगी और वह बांका क्यमरपूर सीट से विधान सभा चुनाव लडेंगी। मीडिया रिपोर्ट की माने तो श्रेयसी सिंग को पूर्व मुखिमंत्री राबडी देवी के आवास पर आयोजित एक कारिक्रम में तेजस्वी यादवार जेडी की सदसिता दिलवाएंगे। दरसल, श्रेयसी एक भारती अखिलाडी है, जो राश्ट्री यवंतराश्ट्री अमैदानों में शूटिंग में भारत का प्रतिनिधित्व करती हैं। इन्होने साल 2014 में जहां भारत के लिए सिल्वर मेडल जीता था वही Commonwealth Games 2018 में गोल्ड मेडल हासल करने में सफलता हासल की। श्रेयसी सिंग राजनीती में भी सक्रिया रही हैं। उन्होने साल 2019 के लोक सभा चुनाव में अपनी मा पुतुल कुमारी के लिए चुनाव प्रचार किया था। श्रेयसी सिंग की मा पुतुल कुमारी बांका के पूर्व सांसद स्वरगिय दिग्वजय सिंग की पतनी हैं और दो बार सांसद रह चुकी हैं। लेकिन इस बार पुतुल कुमारी लोक सभा चुनाव हार गई थी। आपको बता दें कि पुतुल सिंग 2014 में बांका से बीजेपी की उमीदवार थी। लेकिन वहार जडी के जैप्रकाश यादव से हार गई थी। कुतुल सिंग ने पती वबांका के पूर्व सांसद दिगवजय सिंग के निधन के बाद 2010 के उप्चुनाव में निर्दलिय उमीदवार के रूप में बांका सीट से जीती थी। बाद में वह बीजेपी में शामिल हो गई थी। इससे पहले 2009 में दिवंगत दिगवजय सिंग्धी निर्दली अचुनाव जीता था।